नव वर्ष आपके लिए मंगलमय हो, सुखी, समृद्धि और शांति लेकर आए, स्वस्थ रहें आप सब, अपने परिवार के साथ खुशहाल जीवन जिएं। और इसी के मंगल कामना के साथ मैं आज का अपना नए साल का पहला मोटिवेशनल आपके साथ शेयर कर रही हूँ। अगर चैनल पे नए आए हैं, फर्स्ट विजिट है आपकी, तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए और कैसा लगा, पसंद आए तो कमेंट करके जरूर बताइए। आइए अब हम आगे की अपनी बातचीत शुरू करते हैं। सर, हम आपसे बात करेंगे अपने subconsciousmind की पावर के बारे में। और subconsciousmind में बहुत पावर होती है। आज मैं आपको एक डॉक्टर की कहानी बताती हूँ। एक लड़के ने डॉक्टर बनने का निश्चय किया और उसने अपने फादर से जाकर बोला कि मेरे को सर्जन बनना है, मेडिकल पढ़ाई करनी है। तो उसके फादर तो बहुत गरीब थे, मजदूरी करते थे खदान के अंदर। तो उन्होंने उसको बोला कि ठीक है, पढ़ाई करनी है, नो डाउट आप अच्छी मेहनत करो, पढ़ाई करो और अपने आप पे विश्वास रखकर आगे बढ़ो। और मैंने आपके लिए बैंक में फला फलाना एक उन्होंने राशि बताई कि ये मैंने आपके लिए बैंक में जमा कर दिया, लेकिन उसको निकालोगे तब जब आप अपना क्लिनिक खोलोगे और उसी वक्त आप वो राशि को निकालना, तब तक उसको बैंक में रख के उसको ब्याज पे ब्याज आप उसका जोड़ने दीजिए। तो बेटा खुश हो गया, बोले अब ठीक है। अब उसने बहुत मन लगाकर पढ़ाई करी। अच्छा, उसको ये डॉक्टर बनने का इंस्पिरेशन कहाँ से मिला था? उसका एक दोस्त था, तो उसके फादर का मोतियाबिंद का ऑपरेशन हुआ। तो उसने देखा जब ऑपरेशन बहुत अच्छा हुआ, बहुत उनको अच्छा दिखने लगा, तो वो बहुत खुश हुआ और उसने डिसाइड किया कि मेरे को भी डॉक्टर बनना है, एक सर्जन बनना है। इस तरीके से उसके दिमाग में एक ड्रीम उत्पन्न हुआ और उस ड्रीम पर फिर उसने फोकस करके अपनी पढ़ाई चालू करी। और इस तरीके से फिर उसने बहुत मेहनत करी। उसने कॉलेज की लेबोरेटरीज में जॉब करी, कि अपने जूनियर स्टूडेंट्स को उसने ट्यूशंस दी और फार्मेसी की दुकानों पे काम किया और बहुत तरीके से पार्ट टाइम काम कर करके कर करके उसने अपनी पढ़ाई पूरी करी। और पढ़ाई पूरी करने के बाद जब वो डॉक्टर बन गया, एक सर्जन बन गया, तब उसने अपने पापा से बोला कि अब मेरे को क्लिनिक खोलना है, तो अब मैं वो अपन वो पैसा निकाल लेते हैं बैंक से। तो उसके फादर ने बोला, देखो बेटा, मैं तुम्हें आज सच बताता हूँ कि बैंक में तुम्हारे नाम से मैंने एक भी पैसा जमा नहीं किया और मेरे पास आज तक कोई भी पैसा नहीं है, लेकिन मैंने तुम्हें झूठ इसलिए बोला कि मैं तुम्हें एक विश्वास देना चाहता था कि तुम्हारे पीछे एक बैक सपोर्ट है और उस बैक सपोर्ट के विश्वास पे आज तुमने सक्सेस हासिल करी।
बेटे ने जैसे सुना तो उसके तो तोते उड़ गए और अवाक रह गया, एकदम बिल्कुल सरप्राइज़ हो गया और मतलब समझ में नहीं आ रहा था हंसूं कि रोऊं, क्या करूँ। थोड़ी देर तक तो बिल्कुल सदमे में बिल्कुल अनकॉन्शियस हो गया। बहुत देर तक उसको समझ में ही नहीं आया कि ये क्या हो गया, यानी मेरे पास तो बिल्कुल पैसा नहीं है। थोड़ी देर बाद फिर वो बाप बेटे दोनों मिलके बहुत हंसे बहुत हंसे बहुत हंसे। That means उसके फादर ने उसको ये शिक्षा दी कि तुम्हें अपने आप पे भरोसा रखना है और तुम्हारे पीछे बैक सपोर्ट में हम हैं। पेरेंट्स हमेशा बैक सपोर्ट में रहते हैं, आपके लिए हर वक्त एक विश्वास के तौर पे वो रहते हैं, लेकिन मेहनत आपको करनी है, सक्सेस आपको अर्जित करनी है, अर्न करनी पड़ेगी। और उस विश्वास से, धैर्य से, शांति से जब वो आगे बढ़ा तब जाके उसने फिर अपना क्लिनिक खोला और बहुत अच्छे से अपनी लाइफ एंजॉय करी। अपने मन में किस तरीके के विचार बोते हैं? आपका मन जो है ना एक खेती की जमीन की तरह है। अगर आप इसमें द्वेष, चिंता, डर, नफरत, वैमनस्यता, घुटन, इस तरीके के विचार अगर बोएँगे तो यही आपको वापस मिलेंगे। आपका जो subconscious mind है ना, वो एक बैंक है। subconsciousmind में आप जो जमा करेंगे वो आपको वापस देगा। इसलिए subconsciousmind में जब आप घटिया विचार डालते हैं, एक बिल्कुल लो क्वालिटी के, लो स्टैंडर्ड के विचार डालते हैं, तो आपका मन उसी तरह की आपकी लाइफ बना देता है। और जब आप अपने मन में अच्छे पॉजिटिव विचार डालते हैं, जब आप अपने मन में, जब आप अपने मन में अच्छे बुद्धि के, शांति के, स्वास्थ्य के, खुशी के, हैप्पीनेस के अच्छे अच्छे विचार जब आप अपने मन में डालते हैं तो आपके साथ में सब अच्छा होता है, क्योंकि subconscious mind में जो भी आपने डिपॉजिट किया है वो आपको वापस मिलता है और फिर जाके आप अपनी एक खुशहाल जिंदगी जी पाते हैं। आप अपने मन में खुश रखिए और खुशी के विचार बोइए, क्योंकि खुशी के विचार आप जब बोएँगे तो आपके साथ में अच्छी अच्छी खुशी के घटनाएँ आपके जीवन में घटने लगेंगी। अब एक बहुत सक्सेसफुल व्यक्ति था, तो जब उससे पूछा गया कि अगर आपकी सारी दौलत समाप्त हो जाए, आपका बिजनेस खत्म हो जाए, तो आप क्या करेंगे? तो उन्होंने जवाब दिया कि मैं एक आम आदमी की जरूरत का फिर कोई नया सामान बनाऊंगा, फिर खूब कड़ी मेहनत करूंगा और उसको मार्केट से कम सस्ते दामों पर उसको उपलब्ध करके और मैं फिर से पांच साल में फिर करोड़पति हो जाऊंगा। तो ये होता है दिमाग का खेल, मन की शक्ति, subconsciousmind का पावर। आपको अपने आप पे भरोसा हो तो आप अपने विचार से कुछ भी उत्पन्न कर सकते हैं, आप कितनी भी दौलत अपनी उत्पन्न कर सकते हैं। आपने देख, सुना होगा भाप का आविष, भाप का इंजन का आविष्कार कैसे हुआ। जब एक तपेली के अंदर पानी उबल रहा था और पानी के उबलने से वो ढक्कन गिर गया पतीली का, तब जाके उस व्यक्ति के दिमाग में ये विचार आया कि इस भाप में भी कोई ताकत है, और उस एक विचार ने भाप के इंजन का आविष्कार किया। और हमारे आसपास जितने भी आविष्कार होते हैं सब किसी ना किसी एक विचार की देन होती है। तो एक विचार से आप अपने दिमाग में, अपने subconsciousmind में दौलत उत्पन्न कर सकते हैं और उस दौलत के विचार को आप अपने जीवन में अप्लाई कर सकते हैं। जब आप अपने दिमाग में अच्छे विचार बोएंगे, आप अपने विचार, आपका जो अंतर्मन है, आपका जो subconsciousmind है, वो सोने की खान है और उस सोने की खान में विचार रूपी आप बीज बोते हैं और जब आप बीज बोते हैं तो वो फसल बन के लहलहाता है और वो बहुत अच्छी फसल बन के लहलहाता है और तब आप उस फसल के जरिए अपने जीवन में सुख, समृद्धि, शांति पा सकते हैं। और वही बीज जो रहता है वही आपको मूर्त रूप से, प्रेजेंट रूप से आपके सामने बहुत असीम दौलत लाके देता है। इसलिए अपने मन में हमेशा अच्छे विचार बोइए, अच्छे विचार कल्टीवेट कीजिए, तब जाके आपके जीवन में हर चीज अच्छी होगी। अब एक व्यक्ति था, उसका प्रमोशन नहीं हो रहा था, वो कंपनी के लिए बहुत काम कर रहा था, बहुत मेहनत कर रहा था, लेकिन उसके जूनियर्स के प्रमोशन हो गए लेकिन उसका प्रमोशन नहीं हुआ। तो उसने किसी एक्सपर्ट से सलाह ली। फिर जब सलाह ली तो उसका पता चला कि उसका कहीं फैमिली केस चल रहा है और उसको अपनी वाइफ को मेंटेनेंस देना पड़ता है। तो वो ये सोचता था कि मेरी अगर तनख्वाह कम रहेगी तो मेरे को उसको ज्यादा पैसा नहीं देना पड़ेगा। और फिर जाके उसको ये जो भावना थी, उसने उसकी जो प्रमोशन था, जो उसकी इंक्रीमेंट्स थे, उन सब पे उसने कैप लगा दिया था। और कैप लगाने से क्या हुआ कि उसका प्रमोशन रुक गया, आगे बढ़ने का उसकी तरक्की रुक गई, उसके पास पैसे की आने की सब रास्ते बंद हो गए। तो जब उसने ये सोचा तो फिर उसको लगा कि ये तो मैं गलत कर रहा था। तो फिर उसने जाके अपने मन से, मन में अच्छी भावना दी, अपनी वाइफ के प्रति उसने अच्छी भावना प्रेषित करी और subconsciousmind को बोला कि हाँ मेरे तीन बच्चे हैं, उनको मेंटेन करना मेरी वाइफ के लिए बहुत मुश्किल है तो मुझे जो उसको मेंटेनेंस देना है वो मुझे अच्छी भावना से देना है। मैं उसको जो भी पैसा दे रहा हूँ, मैं अच्छी भावना से देना चाहता हूँ। तो जब उसने अपने विचार बदले और उसने वो thanks किया उस चीज़ को और अपने मन से भावना बुरी भावना हटाई, तब जाके उसके प्रमोशन भी हुआ, तरक्की भी हुई, इंक्रीमेंट्स भी मिले और उसने बहुत ऊंचाइयाँ पाई। और बहुत उसकी जो वाइफ थी, इस उसके कदम का यह असर पड़ा कि उसकी वाइफ ने उससे आगे होके वापस से रिलेशन नॉर्मल करने की बात करी और फिर वो दोनों बहुत खुशी खुशी रहने लगे, अपने बच्चों के साथ हैप्पी लाइफ जीने लगे। तो इस तरीके से विचार जो होता है, आपको किसी से द्वेष नहीं करना, आपको किसी से नफरत नहीं करना। आप जिनके साथ रहते हैं उसके प्रति आपको अपने मन में ईर्ष्या नहीं रखनी, क्योंकि आप अपने मन में जो ईर्ष्या रखेंगे तो सामने वाला भी आपको वही चीज देगा। तो इसलिए आपको अपने मन से सबके प्रति प्रेम प्रेषित करना है, सबको प्रेम सर्व करना है, अच्छी भावना देनी है और सबके प्रति अच्छी भावना रखेंगे तो आपके भी subconsciousmind में वही चीज आप बोएँगे तो आपके लिए भी subconsciousmind बहुत अच्छा अच्छा देगा। और आप जो भी विचार अपने जीवन में चाहते हैं, जो भी पॉजिटिविटी अपने जीवन में चाहते हैं, वो आपको अपने subconsciousmind को बताना होगा। आपको अपने subconsciousmind को बताना होगा कि मैं हेल्दी हूँ, मेरे पास बहुत सारा पैसा है, मैं बहुत सारी लोगों की मदद करना चाहता हूँ, मैं मदद कर रहा हूँ। एक्चुअली क्या है, अगर हम ये बोलते हैं कि मैं आ, मेरे पास पैसा होगा तो मैं मदद करूँगा, या मेरे पास पैसा होगा तो मैं फलाना काम करूँगा, या मेरे पास पैसा होगा तो मैं ऐसा करूँगा, तो जब हम ऐसा बोलते हैं तो subconsciousmind को तो दिमाग तो होता नहीं, वो तो आपके बोलने पे चलता है। और आप अगर बोल रहे हैं कि होगा, मतलब वो सोचता है अभी आपके पास नहीं है, तो वो उस चीज को छोड़ देता है। लेकिन जब आप अपने subconscious mind को जो अफर्मेशन देंगे, वो अगर आप प्रेजेंट से प्रेजेंट उसमें देंगे कि भाई ये मेरे साथ अभी है, और आप उस पे यकीन करेंगे कि हाँ मेरे पास है, मेरे पास पैसा है, मेरे पास अच्छा स्वास्थ्य है, मैं हेल्दी हूँ, मैं लोगों की मदद कर रहा हूँ, तो ये जो मैं हूँ, ये जो अफर्मेशन है, मैं और हूँ के बीच में जो आप अपने वर्ड्स पॉजिटिव फिट करेंगे, वो आपका दिमाग जो है उस पर भरोसा करेगा। देखिए, दिमाग की आँखें तो होती नहीं है, दिमाग को नहीं दिखता कि आप के साथ क्या हो रहा है या आप क्या चाहते हो, लेकिन आप जो बोल रहे हो उस पर दिमाग भी यकीन करता है और आपका subconsciousmind उसको फॉलो करता है। और जब आप subconsciousmind को सीडिंग करेंगे, जो आप उसके अंदर बीज बोएँगे वो ही वो आपको पेड़ बनाकर देगा। उस पे यकीन करिए, आप उसको जो भी चीज बोल रहे हैं उस पे आप यकीन करिए और यकीन मानिए कि वो सब सच होगा। इसलिए कभी भी निगेटिविटी के संपर्क में नहीं रहें, निगेटिव थॉट्स से बहुत दूर रहें। निगेटिव थॉट्स जब भी आते हैं उनको बिल्कुल टाटा बाय बाय कर दीजिए और अपने आप को स्वस्थ रखिए, खुश रखिए और अच्छी दौलत के विचार सोचिए, अच्छी सेहत के विचार सोचिए, शांति के विचार सोचिए और अपने मन को बिल्कुल शांत रखिए और कुछ वक्त अपने साथ में अकेले में बिताइए और कुछ वक्त के साथ में अपने ऊपर भी आप उसको अप्लाई कीजिए। आप जब अपने साथ कुछ वक्त बिताएँ तो उस वक्त में आप अपने लाइफ का चिंतन करें कि क्या मेरे किसी व्यवहार से किसी को कोई दुख तो नहीं है, क्या मैं किसी को तकलीफ तो नहीं दे रहा हूं। और अगर आप अपने अंदर कोई आपको कमी लगती है, अगर आपको ऐसा लगता है कि हाँ मेरी इन आदतों से या मेरे इन विचारों से किसी को दुख हो रहा है या तकलीफ पहुंचती है, तो आपको चाहिए कि आप उस विचारों को बदल दें और आप अपनी उन आदतों को बदल दें। और आदतों को बदलना आपके हाथ में है। जब आप अपनी आदतों को बदल देंगे, आप अपने आप को जब रिफ्रेश करेंगे, आप उन चीजों पे जब खुद चिंतन करेंगे, तो आप अपने subconsciousmind को ऐसा प्रोग्रामिंग करेंगे कि वो आपकी आदतों को सुधारते हुए आपको पॉजिटिव डायरेक्शन में लेके जाए और फिर जाके आप अपनी लाइफ को पॉजिटिविटी से जी पाएंगे। हमेशा याद रखिए, किसी से द्वेष नहीं करना, किसी की दौलत से नहीं जलना, किसी के स्वास्थ्य से नहीं जलना, किसी दूसरे की किसी भी चीज से हमें अपने आप को कंपेयर नहीं करना और एक अच्छी भावना अपने मन में रखना है, खुशहाल जिंदगी जीना है, दौलत के विचार अपने मन में रखने हैं और एक प्रोग्रेस करनी है और अपने लक्ष्य को निर्धारित करके और हमारे subconsciousmind को हमें जैसा हम बोलेंगे subconsciousmind हमारा वैसा ही करेगा। इसलिए subconsciousmind को सही डायरेक्शन में लेके जाइए, पॉजिटिविटी में रखिए और अपने अच्छे स्वास्थ्य के लिए काम करिए। स्वास्थ्य के ऊपर आप अपना जोर दीजिए और अपने आप को अच्छे से मेंटेन करिए और खुशहाल जिंदगी जिए, खूब खुश रहिए। और आज नए साल का पहला दिन है, आप लोगों के लिए मेरे मंगल कामना मेरी तरफ से शुभकामनाएं आपके और आपके परिवार के लिए। बहुत बहुत खुश रहिए, स्वस्थ रहिए, हैप्पी रहिए। जय हिंद, जय भारत।